हेलो फ्रेंड्स, इस कैपेसिटर को मैंने वाटर कूलर से निकाला है जो कि मोटर में लगा हुआ था और इस पर आप देख सकते हो 10 माइक्रोफैराड और 440 वोल्ट लिखा हुआ है, मतलब कि ये हाई एम्पियर और हाई वोल्टेज पर ये वर्क करता है। और इसके साथ ही ये इस टाइप का wire लगा हुआ था, ये हार्ड wire है। और इस wire को देख के आपको पता चल जाएगा कि इसमें जो एम्पियर जो फ्लो करेगा, करंट का एम्पियर, वो हाई एम्पियर फ्लो करेगा, जिस क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया wire है। तो wire को देखने से आपको पता चल जाएगा। चलिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ और इसमें मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताऊँगा जिसके बारे में शायद आप सभी को नहीं पता होगा। तो इसे हम ओपन कर ले, पहले इसके ऊपर के जो कवर है उसे हम हटा लेंगे क्योंकि डबल इंसुलेटेड है। इस कवर को हटा देंगे तब इसके अंदर wire निकलेगा। तो वहाँ पे आप देखना powder मिलेगा आपको। तो जब मैं इसे पहली बार ओपन किया तो मुझे इसके अंदर से powder निकला। तो मैंने ये सोचा कि एक्चुअली में इसके अंदर powder क्यों है और ये क्यों यूज होता है। पहले मुझे लगा ये wire ख़राब हो चुका है, लेकिन फिर मैंने गूगल पे सर्च किया और इसके बारे में मैंने समझा। तो उसके बाद मुझे पता चला आखिर इसके अंदर powder क्यों यूज किया जाता है। वो सारा चीज़ अभी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले हम इस wire को अभी कट कर लेते हैं और कट करके मैं आपको पहले powder दिखा देता हूँ किस टाइप का powder है। ये वाइट कलर का powder रहता है, एग्जैक्ट आपको देखने में powder की तरह लगेगा। चलिए हम इसे पहले निकाल देते हैं। और इस powder को वहीं पे यूज कर किया जाता है जहाँ पे हाई एम्पियर का करंट का फ्लो होता है, हाई वोल्टेज पे। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको powder दिख रहा होगा। मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ और फिर इस powder को हम पहले हाथ पर ले लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हो इस टाइप का powder रहता है। आखिर ये powder यूज क्यों होता है इस wire में, चलिए मैं आपको अब बताता हूँ। cable में जो powder यूज किया जाता है वो टेलकम powder यूज किया जाता है। तो पहला यूज है wire को flexible बनाने के लिए, मतलब कि यदि आप wire को मोड़ते हो तो अंदर वाला wire कम मुड़ता है और बाहर वाला wire ज़्यादा मुड़ता है। तो powder होने के कारण जो है ये आपस में फिक्स नहीं होगा, वो आसानी से मूव कर सकता है, इसीलिए flexible को flexible बनाने के लिए powder यूज किया जाता है। और दूसरा कारण है थर्मल कंडक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए। यदि आप इसमें जो करंट का फ्लो होता है हाई एम्पियर फ्लो होता है तो ज़्यादा हीट होता है, तो उस हीट को जल्दी से रेडिएट करने के लिए, बाहर निकालने के लिए इस powder को यूज किया जाता है। और तीसरा कारण है मॉइस्चर रेसिस्टेंस, मॉइस्चर नहीं होने देगा। और चौथा और लास्ट कारण है fire proof, यानी कि आग से ये प्रिवेंट करेगा। यदि क्योंकि ये जो इस powder को वहाँ वहीं पे यूज किया जाता है जो कि हाई एम्पियर जिसमें फ्लो करेगा, तो इसमें ये चांस रहता है कि इसमें आग लग सकता है क्योंकि हाई एम्पियर इसमें फ्लो करता है, तो क्योंकि तो वो ज़्यादा हीट भी होता है जिसके कारण ये जल्दी से आग भी लग सकता है, इसीलिए इस powder को यूज किया जाता है। तो इस powder को यदि हम यूज करेंगे तो ये हीट को जल्दी से बाहर निकालेगा, जिसके कारण ये हीट जल्दी नहीं होगा और आग लगने का कम चांस रहेगा। और यदि आग लगेगा भी तो इस powder की मदद से हीट भी जल्दी बाहर होगा और आग भी आग नहीं लगने में ये मदद करता है। तो इसी सब कारण है, इसी सब कारण कारण इस powder को इसमें यूज किया जाता है किसी भी cable में। हेलो फ्रेंड्स, इसी टाइप के नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।